दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Cricket India और डेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। और फाइनली नौ दिनों के लंबे गैप के बाद हम यहां पर अपना कमबैक कर रहे हैं। रीजन केवल एक ही है, हमारे चैनल पर एक कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ गई थी जिसकी वजह से हमारी यहां पर अपलोडिंग बंद हो गई थी, लेकिन फाइनली अब सब कुछ नॉर्मलाइज हो चुका है। रोजाना आपको यहां पर लगातार वीडियोज मिलती रहेंगी। तो भाई आज तारीख हो चुकी है चौदह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस और इस वीडियो में हम रोजाना की तरह बात करने वाले हैं आज दिन भर में क्रिकेट के रिगार्डिंग जितनी भी बड़ी बड़ी खबरें, ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आ रही है, सभी अपडेट्स को वन बाय वन बिल्कुल अच्छी तरह से डीपली हम इस वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं। इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। तब का समय यहां पर बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करेंगे। चलिए फटाफट हम बात करते हैं आज दिन भर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरों की। तो पहली और सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है टीम इंडिया की अगली सीरीज को लेकर, जहां पर भाई आपको पता है कि बांग्लादेश के खिलाफ टेस्ट सीरीज में दो जीरो से और टी ट्वेंटी सीरीज में तीन जीरो से रोमांचक अंदाज से जीत दर्ज करने के बाद अब सभी भारतीय क्रिकेट फैंस को बेसब्री से टीम इंडिया की अगली सीरीज का इंतजार है, जहां पर अब न्यूजीलैंड की टीम भारत के दौरे पर आने वाली है। भारत और न्यूजीलैंड आपस में तीन मैचों की बहुत ही शानदार टेस्ट सीरीज खेलेंगे। इस टेस्ट सीरीज का पूरा कार्यक्रम ऑलरेडी अभी से काफी टाइम पहले ही बीसीसीआई और न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने मिलकर रिवील कर दिया था, लेकिन भाई फिर भी हम यहाँ पर इस सीरीज के रिगार्डिंग जो बड़े अपडेट्स हैं उनको यहाँ पर कवर करने वाले। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस सीरीज के पूरे शेड्यूल एंड वेन्यूज के बारे में। तो शेड्यूल आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पाएंगे, जहां पर तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट मैच हमें सोलह अक्टूबर से बीस अक्टूबर के बीच बेंगलुरु के स्टेडियम में देखने को मिलेगा। उसके बाद इस सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच हमें चौबीस अक्टूबर से अट्ठाईस अक्टूबर के बीच पुणे के स्टेडियम में देखने को मिलेगा। उसके बाद इस सीरीज का तीसरा व अंतिम टेस्ट मैच हमें एक नवंबर से पांच नवंबर के बीच मुंबई के स्टेडियम से लाइव देखने को मिलने वाला है। स्क्वाड्स के बारे में हम यहां पर बात करते हुए ऑलरेडी यहां पर बीसीसीआई ने इस सीरीज के लिए भारत की सोलह सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। स्क्वाड्स में हमें काफी सारे बड़े बड़े चौंकाने वाले चेंजेस यहां पर देखने को मिले हैं। इस दौरे के लिए भारतीय टीम के जो स्क्वाड्स हैं उनको आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे हैं, जहां पर स्क्वाड्स में मौजूद है कप्तान साहब रोहित शर्मा, उसके अलावा वाइस कैप्टन जसप्रीत बुमराह है, यशस्वी जायसवाल को मौका मिला है, शुभमन गिल यहां पर विराट कोहली खेलते नजर आएंगे, केएल कमाल लाजवाब राहुल यहां पर है, सरफराज खान को मौका मिला है, विकेट कीपर बैटर के तौर पर ऋषभ पंत यहां पर है, as backup wicket keeper Dhruv Jurel मौजूद रहेंगे।
रविचंद्रन अश्विन को भी मौका मिला है, रविंद्र जडेजा यहाँ पर अक्षर पटेल है, कुलदीप यादव है, मोहम्मद सिराज है और आकाशदीप भी हमें स्क्वाड में देखने को मिले हैं। ट्रैवलिंग रिजर्व के तौर पर हर्षित राणा, नीतीश कुमार रेड्डी, मयंक यादव और प्रसिद्ध कृष्णा, इन चार खिलाड़ियों को भी टीम इंडिया के स्क्वाड्स के साथ वहां पर मतलब इस सीरीज के लिए खेलने का मौका मिला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है क्रिकेट का महासंग्राम यानी टाटा IPL 2025 के आपके मेगा ऑक्शन को लेकर। जी हां, लगातार यहां पर मेगा ऑक्शन को लेकर खबरें इंटरनेट पर स्पेकुलेट हो रही है, जहां पर अलग अलग तरह की खबरें हमें मेगा ऑक्शन के ऊपर देखने को मिल रही है। कोई बोल रहा है कि भाई सऊदी अरबिया में नीलामी होगी, कोई बोल रहा है भाई सिंगापुर में नीलामी होगी, कोई बोल रहा है भारत में ही नीलामी होगी, लेकिन एक्चुअली कहां पर होने वाली है नीलामी, इसके ऊपर हमें बीसीसीआई की तरफ से अपडेट देखने को मिला है। हालांकि मैं आपको बताना चाहूंगा कि फिलहाल बीसीसीआई जो प्लान करे उसके मुताबिक हमें 20 नवंबर से 25 नवंबर के बीच IPL 2025 के मेगा ऑक्शंस देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन मेगा ऑक्शंस के वेन्यूज को लेकर अभी भी यहां पर लगातार बड़ी समस्याएं बनी हुई है कि भाई कहां पर होंगे मेगा ऑक्शन। तो भी आपको बताना चाहूंगा कि टिल now जो लेटेस्ट अपडेट्स है उनके मुताबिक ऐसा बताया जा रहा है कि जो बीसीसीआई के सेलेक्टर्स उन्होंने यहां पर वेन्यू को बिल्कुल यहां पर लॉक कर लिया है। सिंगापुर में हमें नीलामी देखने को मिलेगी, ऐसा यहां पर करंटली क्लेम किया जा रहा है। यदि सिंगापुर में मेगा ऑक्शन नहीं होते हैं तो डेफिनेटली भारत में हमें या तो बेंगलुरु में या फिर मुंबई में, इन दोनों में से किसी एक वेन्यू पर आईपीएल के मेगा ऑक्शन देखने को मिलेंगे। यानी भाई सऊदी अरबिया वाला ऑप्शन यहां पर खत्म हो गया है, सिंगापुर में नीलामी होने के थोड़े से ज्यादा चांसेज हैं। भाई दो दिनों तक नीलामी चलेगी, मैंने आपको बताया था मेगा ऑक्शन है, टीमों पर खिलाड़ियों पर पैसों की बरसात यहां पर होगी। तो वैसे में मेगा ऑक्शन के रिगार्डिंग जो भी नेक्स्ट अपडेट हमें वेन्यू को लेकर बीसीसीआई की तरफ से या फिर आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की तरफ से देखने को मिलेगा तो अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है IPL 2025 के रिगार्डिंग ही मुंबई इंडियंस की टीम को लेकर। जी हां, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है। आपको पता है भाई पिछले साल से लगातार मुंबई इंडियंस की टीम ट्रेंड्स में चल रही है, बड़े बड़े फैसले ये लेते हैं और अभी भी इन्होंने अपने हेड कोच को लेकर एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया है। मार्क बाउचर की इन्होंने अपने स्टाफ से छुट्टी कर दी है। लास्ट एडिशन में टीम के हेड कोच के पद पर थे, लेकिन भाई इनका करार अब खत्म हो गया है। इन्होंने अपने नए हेड कोच के अनाउंसमेंट कर दिया है, जहां पर श्रीलंका के एक बहुत ही शानदार प्लेयर महिला जयवर्धने को इन्होंने आईपीएल के नेक्स्ट एडिशन के लिए अपनी टीम का नया हेड कोच यहां पर बनाया है। और भाई हो सकता है भाई यहां पर और भी बड़े चेंजेस हमें टीम की तरफ से मेगा ऑक्शन को लेकर देखने को मिले। पहले ही यह टीम बड़ी समस्याओं में फंसी हुई है, तो भाई कुछ ना कुछ कंक्लूजन तो यहां पर जरूर लेकर निकाल कर आना पड़ेगा। खैर दोस्तों, जो भी नेक्स्ट अपडेट हमें मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइज की तरफ से देखने को मिलेगा अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है एमर्जिंग एशिया कप 2024 को लेकर। जी हां, एमर्जिंग एशिया कप 2024 की शुरुआत भी जल्द ही होने के लिए जा रही है और कल फाइनली इंडिया ए स्क्वाड्स का बीसीसीआई ने ऐलान कर दिया है। इंडिया ए के स्क्वाड्स को आप सभी लोग स्क्रीन पर बिल्कुल क्लीन एंड क्लियरली देख पा रहे हैं, जहां पर स्क्वाड्स में मौजूद है सबसे पहले कैप्टन साहब तिलक वर्मा, उसके अलावा भाई अभिषेक शर्मा को शामिल किया गया है, आयुष बदोनी का नाम यहां पर निशांत सिंधु देखने को मिलेंगे, रमनदीप सिंह यहाँ पर है, अनुज रावत यहाँ पर है, प्रभ सिमरन सिंह है, निहाल वडेरा है, अंशुल कंबोज है, ऋतिक शौकीन है, आकिफ खान है, वैभव अरोड़ा है, रसिक सलाम है, आर साई किशोर है और उसके अलावा राहुल चहर भी हमें यहाँ पर टीम के साथ देखने को मिल रहे हैं। तो भी कुछ इस तरह के स्क्वाड हमें इंडिया ए टीम के इमर्जिंग एशिया कप 2024 के लिए देखने को मिल रही है। सभी उन प्लेयर्स को मौका मिला है जिन्होंने IPL 2024 के दौरान अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया था। तो आईपीएल के परफॉर्मेंस के बलबूते पर इंडिया को रिप्रेजेंट करने का मौका इमर्जिंग एशिया कप इन सभी प्लेयर्स को मिला है। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर निकल कर आ रही है हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान को लेकर। जी हाँ, बड़ी खबर है, फनी खबर है, हैरान करने वाली खबर है। आपको भाई पता है पहले टेस्ट मैच के दौरान जो कुछ हुआ था, इंग्लैंड ने साढ़े आठ सौ रन ठोके, पारी घोषित की, एक इनिंग और कुछ रनों से यहाँ पर पाकिस्तान को उनके घर में जाकर बुरी तरह से रोंदा। सेकंड टेस्ट मैच का इंतजार सभी को था, लेकिन इसी बीच यहाँ पर सेकंड टेस्ट मैच के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपनी टीम का ऐलान कर दिया है, जहां पर एक मतलब इन्होंने तीन प्लेयर्स को स्क्वाड से बाहर निकाल दिया है, ड्रॉप कर दिया है, जिनकी लिस्ट को देखकर हर कोई हैरान है। इन्होंने अपने कैप्टन को ही, जी हाँ बाबर आजम को इन्होंने अपने स्क्वाड से ड्रॉप कर दिया है। उसके अलावा शाहीन शाह अफरीदी जो बोलते थे मैं ये डालता हूं, मैं वो डालता हूं, क्या डालते हो भाई, आपको टीम से बाहर निकाल दिया गया है। उसके अलावा हैरिस रऊफ यहाँ पर तीन बड़े स्टार प्लेयर्स जो पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत ऊपर लेकर जा सकते थे ऐसा बोला जाता था, तीनों को स्क्वाड से अचानक से ड्रॉप किया गया, इमीडिएट इफेक्ट के चलते ड्रॉप हुए हैं। तो वही कहीं ना कहीं अब आप इसको एक फनी खबर मान लीजिए, एक ब्रेकिंग न्यूज मान लीजिए, एक शोकिंग न्यूज मान लीजिए, जो आपको मानना है मान लीजिए कि यार मैं तो वही सीरियसली पीसीबी के इस डिसीजन से बहुत ज्यादा हैरान यहां पर हूं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है हांगकांग सिक्सेस टूर्नामेंट को लेकर। जी हाँ, हांगकांग सिक्सेस टूर्नामेंट एक नया टूर्नामेंट का हांगकांग में आगाज होने के लिए जा रहा है और इस शानदार टूर्नामेंट के लिए भी भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है। सात सदस्यीय टीम का ऐलान हुआ है। जी हाँ, सात ही प्लेयर यहाँ पर मैचेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जी हाँ, सातों प्लेयर्स की लिस्ट को आप सभी लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जहां पर कप्तान बनाया गया है रोबिन उथप्पा को, उसके अलावा भरत चिपली यहाँ पर है, केदार जाधव है, मनोज तिवारी है, शाहबाज नदीम है, श्रीवत्स गोस्वामी, उसके अलावा स्टुअर्ट बिनी भी है। ये सात प्लेयर हमें हांगकांग सिक्सेस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते हुए नजर आने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की, तो खबर यहां पर निकल कर आ रही है चैंपियंस ट्रॉफी 2025 को लेकर। जी हां, चैंपियंस ट्रॉफी 2025 को लेकर आपको पता है भाई जो चीजें हैं चल रही हैं, आपको पता है भाई बहुत सारी बड़ी बड़ी समस्याएं वेन्यूज को लेकर चल रही है, वेन्यू डिसाइड नहीं हो पा रहे हैं, क्यों नहीं हो पा रहे हैं कोई कुछ नहीं बता सकता है। खैर मैं आपको बताना चाहूंगा कि भाई अभी भी लगातार वही चीजें रिपीटेडली चल रही है। हालांकि आपको बताना चाहूंगा कि एक बड़ा, एक छोटा सा बड़ा अपडेट भी हमें यहाँ पर देखने को मिला है।
ऐसा क्लेम किया जाए भाई, पहले ऐसा बोला गया था कि भाई हमें हाइब्रिड मॉडल के साथ चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान और यूएई में देखने को मिल सकती है। हालांकि पीसीबी चाहता है पूरा टूर्नामेंट पाकिस्तान में होस्ट हो, लेकिन बीसीसीआई ने टीम इंडिया को भेजने से इंकार कर दिया था, जिसके बाद समस्याएं यहां पर थोड़ी सी बढ़ गई थी। समस्याओं का कोई समाधान मिल नहीं रहा था। उन्होंने धमकियां भी दी, उन्होंने अपनी हर भरसक कोशिश, हर भरसक प्रयास टीम इंडिया को पाकिस्तान बुलाने के लिए किया, लेकिन भाई सभी कोशिशें उनकी पूरी तरह से नाकाम यहां पर नजर आई। एट द एंड अब जो लेटेस्ट अपडेट उसके मुताबिक ऐसे भी अपडेट्स हमें देखने को मिल रहे हैं कि भाई पूरे के पूरे टूर्नामेंट को पाकिस्तान से शिफ्ट किया जा सकता है किसी अनदर कंट्री में, हमें पूरा का पूरा टूर्नामेंट यहां पर देखने को मिल सकता है। अब हाईली चांस है कि भाई यूएई में पूरा टूर्नामेंट देखने को मिले, लेकिन पीसीबी यहाँ पर हर भरसक प्रयास करेगा अपने डील को कंटिन्यू रखने में, क्योंकि अगर यहाँ पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से होस्टिंग राइट्स छीन लिए जाते हैं तो पीसीबी को यहाँ पर हजारों करोड़ रुपए का नुकसान होने वाला है। तो वे अपना हर जगह हाथ पैर वो भी यहाँ पर जरूर मारेंगे। खैर दोस्तों, जो भी नेक्स्ट अपडेट हमें अगली मीटिंग के बाद देखने को मिलेगा वो अपडेट मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों यहाँ दिन भर क्रिकेट से जुड़ी सभी टॉप खबरें, इन सभी खबरों के ऊपर आपके क्या ओपिनियन हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना अपनी राय। फिलहाल के स्टूडेंट बस इतना ही। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए भी subscribe Cricket India. Thanks for watching.